तो आप सृष्टी को चूराय होते हैं अगर आप किसी शब्द को सपर्ष करते हैं तो आप बस इनसान की मनोवज्ञानिक संरचना में प्रवेश करते हैं ध्वानी की शक्ती को कम ना समझें इसका हर चीज परOS रहोता है मंत्र ध्वनियों का एक सैयोजन या मेल है अगर आप सैयोजन का ठीक से उच्चारण करते हैं तो यह आपके लिए स्रिष्टी के अंदर एक द्वार खोल देगा अर्थ को जाने बिना क्या मंत्रों का जाप करना ठीक है? मंत्रों का कोई अर्थ नहीं होता देखें मंत्र के दो आयाम होते हैं मंत्रों से कोई अर्थ रखने की उम्मीद नहीं की जाती इस परंपरा में विभिन प्रकार के मंत्र है दुर्भागे से जो मंत्र सामान्य रूप से जाने जाते हैं उनके अर्थ दिये गए हैं ताकि लोग इनसे जुड़ सकें, क्योंकि बहुत से ऐसे मूर्ख लोग हैं, जो ऐसी किसी भी चीज के साथ शामिल नहीं हो सकते, जो अर्थखीन हो, इसलिए वो सूर्योद है, सूर्यास्थ, चंद्रमा, पूर्णिमा, हर चीज से वो चूप जाते हैं, क्योंकि उनका कोई मतलब नहीं है, पूर्णिमा का क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है, आगर आप प्यार में हैं, सिर्फ तभी इसका काफी मतलब होता है, वरना ये है क्या, कुछ नहीं, इसके कोई माइने नहीं है, इसका मतलब है कि ये उप्योगी नहीं है, क्योंकि आपने इनके साथ एक बेवकूफी के मायने जोड़ दी हैं, ये वैसे भी मौजूद है, आपसे परे इसका अस्तित्व है, ये आपसे पहले मौजूद था, ये आपके बाद भी मौजूद रहेगा, इसा इसलिए नहीं है क्योंकि आप इसे एक मायने दे देते हैं, तो यह उपयोगी हो गया है या उपयोगी नहीं हुआ, तो दुनिया में बेवकूफ लोग केवल अर्थ पून्द चीजें करेंगे. वो बुद्धी जी भी हो सकते हैं, लेकिन जीवन के प्रतिमूर्ख, उन्हें जीवन की कोई समझ नहीं है. अगर आपके पास जीवन की समझ है, तो आप देखेंगे कि वो सबसे अर्थ हीन चीजें ही हैं, जो वाकई आपको जीवन रखती हैं. कैसा नहीं है? नहीं? इसे लिए उन्होंने दो तरह के मंतर बनाएं. मंतरों का एक बड़ा समू जिसका कोई अर्थ नहीं है, सिर्फ शुद्ध ध्वनी. आप हमारे संगीत में भी इसे देखेंगे. यक्ष कारक्रम अभी समाप्त हुआ है, और हमारे कई लोग, जो अर्थ खोज रहे थे, वो पूरी तरह से उप गए थे, क्योंकि वो 40 मिनिट तक आला आप कर रहे थे. कुछ तो कहिए, कम से कम शिव, शम्भो, कुछ तो बोलिए. नहीं, आ, टिंग, टिंग. वो समझ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि ये ध्वनी के बारे में हैं. ऐसा क्यों है कि एक शब्द से जिसका कोई अर्थ है, ध्वनी इतनी ज्यादा महत्वपून है. अर्थ इंसान के द आप ध्वनी को स्पर्च करते हैं, तो आप स्रिष्टी को छूराय होते हैं. अगर आप किसी शब्द को स्पर्च करते हैं, तो आप इंसान के सिर्फ मनोवैज्यानिक संरचना में प्रवेश करते हैं. इंसान की मनोवैज्यानिक संरचना मुख्य रूप से एक खास तरह का आपागलपन है. हम इसका आनन्द ले सकते हैं, हम इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, लेकिन वास्तव में ये खास किस्म की कालपनिक व्यवस्था है. ध्वनी, शृष्टी का एक मूल-भूत पहलू है. अगर ध्वनी पर आपकी महारत है, तो एक खास तरीके से आपको स्रिष्टी पर महारत हासिल है, क्योंकि स्रिष्टी ध्वनियों का बस एक जटल सम्मेलन है, ये स्रिष्टी का खाका है, लेकिन अर्थ इंसानी चीजे हैं आप जानते हैं कि एक ही शब्ड के अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग मायने होते हैं, यहां तक कि भारत में भी आप ये जानते हैं, एक ही शब्ड के अलग-अलग मायने होना, इसलिए है, क्योंकि ये पूरा इंसान के द्वारा गड़ा गया है, ध्वनी गड़ी द्वानी स्रिष्टी के स्रिजन का हिस्सा है अभी पूरी स्रिष्टी एक खास तरीके से स्पंदित हो रही है आप इससे सुन नहीं सकते इससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन but the words and meanings are a human making शब्द और अर्थ इन्सान के बनाए हुए हैं सिर्फ एक साजश के रूप में इसके माइने हैं जब मैं साजश कहता हूँ तो क्या आप सुनते हैं कि जींगुर क्या कह रहा है वो क्या कह रहा है? आप नहीं जानते, लेकिन वो बात कर रहे हैं, वो भी आपकी तरह ही हैं. उन में से कुछ बस ध्वनी पैदा कर रहे हैं, केवल आलाप कर रहे हैं. सिर्फ ध्वनी, केवल ध्वनी का आनंद. सृष्टी का आनंद लेने का एक माइने में मतलब है उसकी ध् आपके पास सुनने के लिए उत्सुकता नहीं है। अगर आपके पास ध्यान देने की उत्सुकता नहीं है, तो आप असल में सृष्टी के किसी भी पहलू का आनन्द नहीं ले सकते। आप सिर्फ अपने सिर में चल रहे मनोवैज्ञानिक धाचों का आनन्द लेंगे। तो य उनोई बहुत अविबूत करने वाले होते हैं। इसलिए जब हम आध्यात्मिक प्रक्रिया कहते हैं, तो पहली चीज है मौन। अगर आप मनोवैज्ञानिक रूप से बहुत स्थिर हैं, तो हम कह सकते हैं, ठीक है, 30 दिन का मौन, 60 दिन का मौन। अगर आप मनोवैज्ञान के बाद वो इसकी कमी पूरी कर लेते हैं। आप में से जो लोग बहुत बाते करते हैं, आप जानते हैं कि अर्थ निरर्थक है। आप बस बात कर सकते हैं, बहुत सारे लोग इसमें वाहिर हैं, वो बिना किसी मतलब के बस यूँ ही बोलते रहते हैं। वो बिना किसी तो हमारे लिए ठीक होगा, या अगर आप एक संगीत कार हैं, तो आपका विर्थ ध्वनिया करना ठीक होगा, अगर आप बोल रहे हैं, तो आपसे कुछ अर्थ पून कहने की उमीद की जाती है, तो मंत्र को कहना नहीं है, बस इसका जाप करना है, जाप के माइने है कि ये जा तो अगर आप अर्थ नहीं जानते, तो मेरी राय से ये जाप करने का सबसे अच्छा तरीका है, बस पूरी तरह से ध्वनिया के साथ शामिल होकर इसका उचारण करना है, लेकिन सबसे पहले, आप जो बोल रहे हैं, क्या ये एक मंत्र है, या एक भजन है, या ये एक संकीर कितन है, आपको इस पर गौर करना चाहिए, अगर ये एक मंत्र है, मंत्र का अर्थ है शुद्ध ध्वनी, इसका कोई अर्थ होना जरूरी नहीं है, आप इसे जो चाहें अर्थ दे सकते हैं, जिस भी अर्थ से आप शुरुआत करना चाहें, क्योंकि अर्थ के बिना आप इ कैसे शामिल होना है, तो आपको इसे कोई अर्थ नहीं देना चाहिए, का मतलब ये नहीं है कि आप किसी पहाड़ के उपर किसी चीज के साथ बैठे एक आदमी की कलपना कर रहे हैं, और उसके आसपास कुछ हो रहा है, नहीं, शुरुआत में अगर यही एक मात्र तरीका है जिससे आप इसमें शरीख हो सकते हैं, तो आप शिव काशी वाले कैलेंडर को देख सकते हैं, ठीक है? एक बार जब आप जान जाते हैं कि ध्वनी के साथ कैसे शामिल हो, तो आप इस आदमी से छुटकारा पालीजिए, उसकी जरुरत नहीं है, वो एक व्याबधान है, मैं आप खुद को ध्वनी में शामिल करते हैं, क्योंकि आप स्वयम, आपका भौत एक रूप, ध्वनी का एक खास पैटर्न है, अभी आप खुद को ध्वनी के एक अलग पैटर्न में बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि ये ध्वनी एक अधिक विशाल ध्वनी तक योग करते हैं, आपको पता है, तिजोरी में, तालो में, तालो को कॉम्बिनेशन ताला का जाता है, तो आपको इसे खोलने के लिए इसका सही तरीका या क्रम पाना होगा, तो मंत्र एक कॉम्बिनेशन है, अगर आप सही कॉम्बिनेशन पा जाते हैं, तो ये आपके लिए श्रिष्टी के अंदर एक द्वार खोल देगा, अर्थ हैम नहीं है, आप इसे जो भी अर्थ देते हैं, कितना भी उचा या नीचा आपको लगता है कि अर्थ हैम है, असल में अर्थ एक गड़ी हुई चीज है, ये एक मनोवैग्यानिक प्रक्रिया है, किसी शब्द का कोई अस्तित्वगत अर्थ नहीं है, अभी हम जो भी हिंदी शब्द बोल रहे हैं, उसका पेड़ों के लिए कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर आप असल में आजमा सकते हैं, ये प्रयोग किये गए हैं, अगर आप यहाँ बैटकर खूपसूर्थी से गाते हैं, मैं वो नहीं कर सकता, लेकिन अगर हम यहाँ बैटकर वाकई में गाते हैं, ठीक से, आज़ तो पेड़ फूलों से भरा हुआ है, ये यक्ष के कारण हो सकता है, ठीक है, बारिश ने इसमें मदद की है, लेकिन ध्वनी की शक्ती को कम न समझे, ध्वनी की शक्ती को कम करके ना आके, इसका हर चीज पर असर होता है, ये अगर आप एक मंत्र का जाप करते हैं, तो पेड़ इसका उत्तर दे सकता है, अगर आप संगीत गाते हैं, तो वो इसका जवाब दे सकता है, लेकिन अगर आप बोलते हैं, तो ये रिस्पॉंड नहीं करेगा, ये पेड़ के साथ सच है, ये चैतन्य के साथ भी सच है, झाल आप सकता है,